मित्रों, जैसा आप जानते हैं, आज आरआरबी ने एक एनटीपीसी एग्ज़ाम के रिगार्डिंग नोटिस दी है। नोटिस के अंदर सात पॉइंट उन्होंने लिखी है। अब देख हम लोग आगे सातों पॉइंट के बारे में बारीकी से डिस्कस करेंगे। आपको पता होना चाहिए आरआरबी जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और MinistryOfRailway के अंडर आती है। तो आगे हम लोग सातों पॉइंट को देखेंगे क्या आरआरबी ने क्या कहा है नोटिस के अंदर। तो चलिए पहला पॉइंट की ओर देखते हैं। पहला पॉइंट में उन्होंने क्या लिखा है। तो पहला पॉइंट में आरआरबी ने कहा है कि जो भी कैंडिडेट 2019 में एनटीपीसी के फॉर्म भरे हो, चाहे ग्रेजुएट हो अंडर ग्रेजुएट, सभी एप्लीकेशन फॉर्म का स्क्रूटनी अच्छे ढंग से कर लिया गया है और उस स्क्रूटनी के तहत अब उस पर एलिजिबल और नॉन एलिजिबल, मतलब जो रिजेक्ट हो चुका है या जो परीक्षा देने योग्य है जिसे एलिजिबल कहा गया, उसको उसी का ये नोटिस आया है। तो दूसरा पॉइंट में देखते हैं क्या कहा है कि कहा गया है दूसरा पॉइंट में है कि जो कैंडिडेट एलिजिबल होगा और या नॉन एलिजिबल मीन्स रिजेक्ट हो हो जाएगा एग्ज़ाम के लिए, उसको एसएमएस और ईमेल के द्वारा नोटिफिकेशन भेज दिया जाएगा कि स्टूडेंट एलिजिबल है या नहीं NtpcExam के लिए। उनको ईमेल या मैसेज रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आएगा जो उन्होंने एप्लीकेशन फॉर्म डालते वक्त डाला था। तो ये था दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट में है कि status of application can be viewed by entering the application register number and date of birth. मतलब एप्लीकेशन स्टेटस रिजेक्ट है या नहीं है, आप एलिजिबल है या नहीं है, वो आप अपना एप्लीकेशन रजिस्टर नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के देख सकते हैं। इक्कीस नौ दो हज़ार बीस से इक्कीस तीस नौ दो हज़ार बीस तक है, लेकिन यहाँ गलती है उन्नीस लिखा गया है। ये था तीसरा पॉइंट। चौथा पॉइंट में है कि आरआरबी ने स्क्रूटनी करने वक्त पूरी सावधानी बरती है। आरआरबी की तरफ से कोई भी गलती नहीं किया गया है, ऐसा आरआरबी ने कहा है। और जितना भी है वो सबको, जितना भी गलती है, प्रिंटिंग मिस्टेक है, उसको आरआरबी ने रिजर्व करके रखा है। तो इसीलिए स्क्रूटनी के समय पूरा सावधानी बरती गई है और जो योग्य है उन्हीं को एलिजिबल बनाया गया है। पांचवा पॉइंट है candidate of all eligible candidate is purely provisional. मतलब कि जो कैंडिडेट अभी सी बी टी वन देने के लिए एलिजिबल है, हो सकता है सी बी टी टू के लिए यदि वो एलिजिबल नहीं हो पाते ड्यू टू कुछ एरर आ जाता है उनका एप्लीकेशन फॉर्म में, तो आरआरबी के पास ये अधिकार है कि उनका एलिजिबिलिटी को कैंसिल कर सकते हैं वो। ये आरआरबी के पास पूरा अधिकार है। ये था पांचवा पॉइंट। छठा पॉइंट में है कि आप लोग किसी भी <clears throat> दलाल सबसे दूर रहें। आरआरबी ऐसा कभी नहीं बोलती है कि कि दलाल के थ्रू जॉब होगी, ऐसा ऐसा आरआरबी खंडित करती है। आरआरबी सिलेक्शन वो कंप्यूटर बेस्ड होगा और recruitment is based only the merit of the candidate, means दलाल से सावधान रहिए, ऐसा आपको आरआरबी बोला है। और सतवां पॉइंट है candidate are advise to refer only to the official website, मतलब कोई भी अपडेट के लिए कैंडिडेट सिर्फ आरआरबी का वेबसाइट पर जाके देखे कि क्या अपडेट आया है। लेटेस्ट अपडेट को यदि देखना है रिक्रूटमेंट प्रोसेस के रिगार्डिंग तो आप आरआरबी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके देख सकते हैं। और please do not be missed by, मतलब कोई भी असंगठित से दूर रहें, यही कहना चाह रहे हैं। Thank you.